देहरादून से कैंट एरिया के ग्राम नंद की चौकी धौलस मुख्य मार्ग पर चलने वाली गाड़ियों में आग लग रही है और एक गाड़ी में आग लगने से तीन व्यक्ति घायल भी हुए हैं, जिसमें एक पुरुष और महिला और एक बच्चे को गांव वालों ने बड़ी मुश्किल से बचाया है। कुछ ही देर में गाड़ी आग लगने से जलकर खाक हो गई और आसमान में भी आग की चिंगारी बढ़ने लगी और जंगल में आग ने उग्र रूप धारण कर चारों ओर फैलने लगी। बता दें कि उत्तराखंड में गर्मी का कहर लगातार जारी है। पूरे भारत में ही गर्मी हालांकि बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। राजधानी देहरादून के कैंट एरिया के ग्राम नंद की चौकी की ये खबर है, जहां पर चलती हुई गाड़ी में ये भयानक आग लगी है।